Hello students, welcome back to my YouTube channel and uh, today we are reading fifth lesson of uh, eighth class Himachal Ki Lok Sanskriti Aur Yog। तो इस लेसन का नाम है हिमाचल की संस्कृति का बदलता स्वरूप। ये बहुत अच्छा लेसन है। ये हिमाचल के बारे में हमें बताता है कि पास्ट टाइम में हिमाचल कैसा था और आज के टाइम में उसमें क्या-क्या चेंजिंग आई हैं। तो शुरू करते हैं। तिलक रामपुर बस अड्डे पर अपने मेहमानों के आने का इंतजार कर रहे हैं। इतने में दिल्ली रामपुर बस अड्डे में पर पहुंची। बस से प्रिंस और उसका भतीजा जैक व भतीजी लीजा उतरे। भीड़ में से तिलक आगे आया और इंग्लैंड से आए इन अतिथियों का स्वागत किया। तो पहला क्वेश्चन है इसका कि लीजा और जैक कहाँ के निवासी थे? इंग्लैंड के निवासी थे। आपने ध्यान देना है, जो लाइंस अंडरलाइन की हुई हैं आपने भी अंडरलाइन करनी है, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइंस होती हैं ये। आपके बोर्ड के एग्जाम में जब भी वन वन वर्ड के क्वेश्चन आंसर आते हैं तो यहीं से ही वो क्वेश्चन अटैम्प्ट किए जाते हैं। घर पहुंचने के बाद जो लीजा बोलती है कि हिमाचली लोगों का पहनावा बड़ा अच्छा लगा, तो हम ऐसे कपड़े कल खरीदने जाएंगे। तिलक कहता है कि मैंने पहले ही आप लोगों के लिए ऐसे कपड़े खरीद कर रखे हैं, तो आप लोग इन कपड़ों को डालना। फिर जैक, अरे वो देखो एक औरत बड़ी उदास है, उसे क्या हुआ है? तिलक, पिछले महीने इसके पति की मृत्यु हो गई है। यहाँ की प्राचीन प्रथाओं के अनुसार उच्च घरानों व कुलों में पति की मृत्यु होने पर पुनर्विवाह का रिवाज कम है, मगर समय के साथ प्रथा बदल रही है। पुनर्विवाह होता है जब किसी औरत का विधवा हो जाने का पुनर्विवाह होता है जब किसी औरत के पति की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद जब दोबारा उसकी शादी की जाती है तो उसे पुनर्विवाह कहा जाता है। लीजा, मगर हमारे इंग्लैंड में तो विधवा को बुरा नहीं मानते, वहाँ तो विधवा विवाह होते हैं। मुझे पता नहीं इसे यहाँ बुरा क्यों मानते हैं। आओ सोचो, विधवा विवाह अच्छा है या बुरा? प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में अब तक इसे सकारात्मक दृष्टि से नहीं देखा जाता। क्या यह उचित है? हाँ, हिमाचल में विधवा विवाह को अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन ये अब जो है नॉर्मल सी बात हो गई है। अब मैक्सिमम औरतों की शादी हो जाती है, लेकिन अगर आप हिमाचल में ऊपरी एरिया में जाएं जहां पर ओल्ड कल्चर अभी भी लगा है, वहां पर विधवा विवाह बिल्कुल नहीं होते हैं। फिर उसके बाद हाईलाइट किया हुआ है, सभी लोग एक समूह में इकट्ठे हुए लोगों को देखने लगे। तिलक, अरे ये तो बलि देने जा रहे हैं, वो देखो बकरे जिन्हें जल्दी ही काट दिया जाएगा। इन्हें काटकर देवता को खुश करने का प्रयास किया जाएगा। यह तांत्रिक व ओझा हैं जो साथ जा रहे हैं। भूत प्रेत भगाने और देवों को खुश करने के लिए पशु बलि दी जा रही है। बहुत सारे लोग इकट्ठा हैं और उनके साथ एक बकरा भी है। तो तिलक समझाते हैं लीजा और जैक को कि सभी जो लोग हैं ये बकरे को ले जाएंगे और मंदिर पर ले जाकर उसे काट दिया जाएगा, देवताओं को चढ़ा दिया जाएगा। तांत्रिक व ओझा वो होते हैं जो ऐसे, जो जादू टोना वगैरह होते हैं उसमें जो पुजारी, उन्हें तांत्रिक व ओझा कहा जाता है। भूत प्रेत को भगाने के लिए और देवताओं को खुश करने के लिए ही पशु बलि दी जाती है।
लीजा, क्या पूरे हिमाचल में पशु बलि दी जाती है? तिलक नहीं, कुछ ही क्षेत्रों में यह प्रचलित है। तो लीजा पूछती है, क्या सारे हिमाचल में पशु बलि होती है? तो तिलक कहते हैं, नहीं, मगर काहिका भूंडा जैसा आयोजन में बताते हैं कि यहाँ नरबलि भी इतिहास में प्रचलित थी। नरबलि को रोकने के लिए प्रयास हुए हैं, मगर आज भी कई लोग अपनी जान पर खेलकर भूंडा या काहिका आदि में देवों को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि हिमाचल में, हिमाचल के पूरे भारत में पुराने समय में नरबलि नरबलि जब किसी इंसान को सेक्रीफाइस किया जाता है, जब कोई इंसान अपनी जान देता है देवताओं को खुश करने के लिए, उसे नरबलि कहा जाता है। तो नरबलि यहाँ बंद हो चुकी है, इसकी जगह यहाँ पशु बलि भी दी जाती है। तो काहिका और भूंडा भूंडा त्यौहार आपका शिमला निर्मंड में मनाया जाता है और ये आपका बारह साल में एक बार ही होता है और इसमें यहाँ पर बलियों का बहुत ज़्यादा प्रचलन होता है। जैक, मगर यदि देवता प्रसन्न न हुआ और उनकी जान चली गई तो क्या यह उचित होगा? प्रिंस, बड़ी बातें करता है नन्ना सा जैक, अरे इसका उत्तर तुम स्वयं ढूंढना। तो जैक ने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है कि अगर हम बलि दे भी देते हैं और देवता खुश नहीं होते हैं और जो हमने किसी भी किसी कामना को पूरा करने के लिए बलि दी है वो पूरी ना हो तो ये बहुत सही क्वेश्चन है, इसलिए बलि देना जो है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। मैं फिर से कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। इस लेसन में और सभी लेसन्स में मैंने ऐसे ही हाईलाइट कर रखा है, आपने भी ज़रूर हाईलाइट करना है क्योंकि वहीं से ही आपके मार्क्स बनेंगे। तिलक, यहाँ पर कई तरह की नाटियाँ होती हैं। नाटियाँ होती हैं जो हमारे कल्चर, हमारे गाँव के लोग जो सामूहिक नृत्य करते हैं उसे नाटियाँ कहा जाता है। मगर इनकी घटती लोकप्रियता के कारण बदलता युग उत्तरदायी है। पाश्चात्य संस्कृति, पाश्चात्य संस्कृति होती है वेस्टर्न कल्चर, जो इंडिया के बाहर की कंट्रीज से जो हमने कल्चर अडॉप्ट किया है उसे पाश्चात्य संस्कृति कहते हैं। और उसकी वजह से ही ये जो हमारा लोक नृत्य, लोक कथाएँ, लोक गाथाएँ होती हैं उसमें कमी आ रही है। मगर हमें इन्हें बचाना है ताकि हमारी संस्कृति जीवंत रहे। अगर हम लोग पाश्चात्य संस्कृति को पूरी तरह से अडॉप्ट कर लेते हैं तो हमारा जो ओल्ड कल्चर था वो ख़त्म हो जाएगा, इसलिए हमें अपने कल्चर को बचाना है। फिर है आपका कि मैंने सती प्रथा के बारे में पढ़ा है, क्या यह हिमाचल में प्रचलित है? तो स्टूडेंट आपको पता होगा कि सती प्रथा क्या होती है। सती प्रथा वो प्रथा है जिसमें पुराने समय में अगर किसी का हस्बैंड मर जाता था या डेथ हो जाती थी तो उसकी वाइफ को ज़बरदस्ती ही ज़िंदा जला दिया जाता था, उसे सती प्रथा कहा जाता है। फिर है तिलक, ये है हिमाचल की पावन भूमि का सबसे अनूठा कोना, वो देखो लोग टाना माना। टाना माना होता है जो लोकल लोग डॉक्टर के पास ना जाकर अपना घरेलू में ही उपाय या कुछ इलाज करते हैं देवी देवताओं को खुश करने का, उसे टाना माना कहा जाता है।
ये महामारी रोकने हेतु एक देसी उपाय है। यह भी विश्वास व आस्था से जुड़ा हुआ है। महामारी होती है जब कोई बीमारी फैलती है जो एक से दूसरे लोगों में फैले, उसे महामारी कहा जाता है। तो आपने देखा होगा अगर चिकन पॉक्स या कुछ हो जाए तो घरों में डॉक्टरी इलाज के साथ जो है लोग अपना जो इलाज होता है वो भी करते हैं, अपने देसी जुगाड़ भी करते हैं, उसे टाना माना कहा जाता है। तिलक बेटा, ये प्राचीन आस्थाएं व परंपराएं हैं। आस्था होती है जो हम भगवान पर आस्था रखते हैं और परंपराएं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाती है उसे परंपरा कहा जाता है। वैज्ञानिक आधार से भले ही इनके औचित्य पर सवाल उठाए जा रहे हों, मगर लोगों की आस्था के कारण ही यथावत है कि किन्नौर में भूत प्रेतों को भगाने हेतु थाथा का आयोजन होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि थाथा कहाँ से रिलेटेड है, तो थाथा जो है वो किन्नौर से है और इसमें भूत प्रेतों को भगाने का काम किया जाता है। लीजा, मगर भूत प्रेत होते ही नहीं हैं तो वे भगाते क्या हैं? प्रिंस, ओहो लीजा, तुम किस प्रश्न में उलझ रही हो? इसका उत्तर शाम तक स्वयं सोचना। आओ सोचें बच्चों, क्या आपने भूत देखे हैं? क्या भूत होते हैं? सोची बीमारी या क्लेश का जिम्मेदार भूत प्रेतों को मानना कहाँ तक उचित है? अंधविश्वासों के कारण हमारा आर्थिक व सामाजिक नुकसान होता है। तभी करनाल व ढोल बजाते हुए लोग देवों की पालकियों को उठाकर उनके सामने से गुजरे। लीजा, वाह, ये क्या है? तिलक, ये लोग पहाड़ी लोग हैं जो देवता को पालकी पर बिठाकर ले जाते हैं। मैं भी प्रणाम करके आता हूँ, आओ सभी चलते हैं। अगर आप हिमाचल से रिलेटेड हैं तो आपने देखा होगा कि हमारे जो भी देव होते हैं वो जब भी अपने मंदिरों से बाहर निकलते हैं तो उन्हें पालकी में ही ले जाया जाता है और उनकी जो शान शौकत होती है वो देखते ही बनती है। तो वो जो इंग्लैंड से बच्चे आए हुए थे उनके लिए वो एक नई बात थी। फिर है आपका प्रिंस, क्या तुम जानती हो लीजा, हिमाचल में मलाना गणतंत्र में झगड़ों के निर्णय में देवों की अहम भूमिका है। देव का निर्णय अंतिम होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि मलाना गणतंत्र जो है वो कुल्लू से रिलेटेड है और मलाना एक ऐसा गांव है जहां आज भी पुलिस नहीं जाती है। अगर वहां पर कोई झगड़ा हो जाए या कुछ भी वाद विवाद हो तो उसका जो निर्णय होता है वहाँ के देवों के द्वारा ही किया जाता है। झगड़ों का निर्णय तो हमारे यहाँ न्यायालयों में होता है। अगर देव अदालत से गलत निर्णय हो जाए तो उसकी अपील कहाँ की जा सकती है, ये जैक पूछता है। तो हमारा मलाना गणतंत्र जो है, अगर वहाँ पर किसी को देवता का निर्णय पसंद नहीं आता है तो भी वो उसकी अपील कहीं नहीं कर सकता है, क्योंकि देव ने जो निर्णय लिया होता है वही लास्ट निर्णय होता है। क्योंकि देव आस्था व श्रद्धा के कारण देव अदालतें आज भी कार्य कर रही हैं। नेक्स्ट पे सिड्डू जो है हिमाचल का जो हमारी पहाड़ी एरिया होते हैं वहाँ का एक ट्रेडिशनल फूड है सिड्डू। जैक, यहाँ के पुराने घरों में लकड़ी का कितना सुंदर प्रयोग हुआ है। यहाँ के घर पुराने का मकान काठकुणी शैली से बने हैं। काठकुणी शैली होती है लकड़ी पर जो सुंदर नक्काशी की जाती है उसे काठकुणी शैली कहा जाता है। घरों की दीवारों में भी लकड़ी का प्रयोग होता है तथा छत पर स्थानीय स्लेट प्रयोग होते हैं। अगर आप हिमाचल में ओल्ड कल्चर देखना चाहते हैं तो हिमाचल के ऊपर के एरियो में जाइएगा, वहाँ पर आपको घर जो हैं वो लकड़ियों से बने हुए मिलेंगे, परंतु अब नए घर सीमेंट, लोहा और पत्थर से भी बन रहे हैं। नेक्स्ट है कि समय के साथ साथ लोगों के खान पान व पहनावे में अंतर आया है। लोग स्थानीय पहनावे के साथ साथ अब अन्य रेडीमेड वस्त्रों का भी महत्व दे रहे हैं, परंतु विशेष अवसरों जैसे शादी, मृत्यु व त्योहारों के समय आज भी लोग स्थानीय पहनावा, खान पान व मान्यताओं को अधिक महत्व देते हैं। तो ये आप देख सकते हो कि कैसा कल्चर है कि लोगों ने किस तरीके से कपड़े डाल रखे हैं और आभूषण डाल रखे हैं। फिर जैक क्वेश्चन करता है कि यहाँ के स्थानीय पोशाक को कहाँ तैयार किया जाता है। चंद्र, यहाँ के लोग स्थानीय पोशाक, टोपी, शॉल व अन्य ऊनी वस्त्र स्वयं खड्डी द्वारा तैयार करते हैं। खड्डी एक ऐसी मशीन होती है जो हैंडमेड होती है और लोगों के घरों में ही होती है और लोग अपने उसी खड्डी में अपनी शॉल वगैरह बुनते हैं। परंतु इन, अब इन वस्त्रों का निर्माण उद्योगों के माध्यम से भी किया जाने लगा है। पूरे भारत की तरह हिमाचल प्रदेश में भी लोक कलाओं, लोक संस्कृति आदि पर पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव पड़ रहा है। इसी के साथ लोक कलाएँ भी लुप्त हो रही हैं। खेल तमाशे, रासलीला, रामलीला की लोकप्रियता टीवी व रेडियो के बाद कम हुई है। रासलीला भगवान कृष्ण से रिलेटेड है और रामलीला भगवान राम से। में लास्ट पैराग्राफ है कि वैसे तो हिमाचल प्रदेश में विवाह शादी में प्राचीन लोकगीत व नृत्य होते हैं तथा प्राचीन परंपराएँ निभाई जाती हैं, लेकिन बदलते समय में पुराने वाद्य यंत्रों के स्थान पर अब नए वाद्य यंत्र आ गए हैं। वाद्य यंत्र होते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। यही नहीं, धाम में रोटी परोसने के अलावा स्टैंडिंग खाना देने, होटलों में विवाह करने या मंदिर, न्यायालय आदि का विवाह के नए रूप उभरे हैं। हमारे यहाँ हिमाचल में पहले अभी भी मैक्सिमम जगहों में आप देखेंगे कि जब भी कहीं फंक्शन होता है तो उसमें जो खाना होता है वो नीचे ज़मीन पर बैठकर और एक पत्तल में खाया जाता है। लेकिन मैक्सिमम लोग अब जो है होटलों में शादी विवाह करते हैं और स्टैंडिंग खाना देते हैं। ये सभी वेस्टर्न कल्चर से रिलेटेड है। आपके लिए इस लेसन की बहुत अच्छी असाइनमेंट है कि अपने दादा दादी और आपके घर में जो भी बुजुर्ग हैं आप उनसे पूछ सकते हैं कि पहले के समय में कैसा टाइम था, कैसे लोग बिहेव करते थे और आपके टाइम में कितना चेंजिंग आया है हमारे कल्चर में। लीज़ा बोलती है कि हमारे यहाँ शादी चर्च में होती हैं। ईसाई धर्म में चर्च का बहुत महत्व है। हमारे हिंदू धर्म में मंदिर होते हैं, मुस्लिम धर्म में होते हैं आप मस्जिद, सिख धर्म में होता है आपका गुरुद्वारा और ईसाई धर्म में, क्रिश्चियन धर्म में होता है चर्च। तो स्टूडेंट ये था लेसन जो बहुत ही अच्छा लेसन था। इसमें हमने ये पढ़ा कि हिमाचल का जो पुराना कल्चर था और आज के कल्चर में कितना डिफरेंस आया है और यहाँ के लोग कितने बदले हैं और इसके साथ साथ बदलाव के साथ साथ हमारा जो हिमाचली कल्चर है उसमें भी कितनी चेंजिंग आ रही हैं और वो कितनी ख़तरनाक हैं हमारे पुराने कल्चर के लिए। तो अब करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर।
पहला क्वेश्चन है, लीजा और जैक कहाँ के निवासी थे? तो लीजा और जैक इंग्लैंड के निवासी थे। सेकंड क्वेश्चन है, हिमाचल आने से पूर्व लीजा और जैक हिमाचली संस्कृति में के बारे में जानते थे? तो उत्तर है, हिमाचल आने से पहले लीजा और जैक हिमाचली संस्कृति के बारे में कुछ नहीं जानते थे, लेकिन किताबों को पढ़ने से उन्हें भारतीय संस्कृति का थोड़ा बहुत ज्ञान हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या विधवा विवाह को बुरा मानना उचित है? तो उत्तर है, विधवा विवाह को बुरा मानना उचित नहीं है, क्योंकि उन्हें भी पुनः जीवन जीने का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बलि की सार्थकता क्या है? क्या हमें पशुओं की बलि देकर देवों को प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए? तो उत्तर है, नहीं, हमें पशु बलि नहीं देनी चाहिए। पशु बलि देने का प्रयास कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि पशुओं की बलि देने से देवता खुश नहीं होंगे तो उनकी जान व्यर्थ में चली जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या भूत प्रेत होते हैं? यदि हाँ तो क्या आपने ये देखे हैं? उत्तर लिखेंगे, हम भूत प्रेत नहीं होते हैं, यह हमारे मन का भ्रम होता है। नहीं, हमने भूत प्रेत को नहीं देखा है। अगला प्रश्न है, हिमाचली संस्कृति के समक्ष आज क्या क्या समस्याएँ हैं? तो उत्तर है, हिमाचली संस्कृति के समक्ष आज बहुत सी समस्याएँ हैं। अंधविश्वास के नाम पर विधवा विवाह को बुरा मानना, पशु बलि देना और भूत प्रेत पर विश्वास रखना इत्यादि। सेवंथ क्वेश्चन, हिमाचल की पारंपरिक बोलियों, लोकगीतों और पहनावों में क्या क्या बदलाव आ रहे हैं? हिमाचल प्रदेश की पारंपरिक बोलियों जैसे देशी बोलियों में विदेशी भाषाओं के शब्दों का मिश्रण हो रहा है। यहाँ की लोक कलाओं, गीतों में पश्चिमी संस्कृति का प्रभाव आ रहा है। यहाँ के स्थानीय पहनावे में पश्चिमी संस्कृति का प्रभाव आ रहा है। अगला प्रश्न है, हिमाचल की संस्कृति को बचाने के लिए क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं? तो उत्तर है, हिमाचल की संस्कृति को बचाने के लिए प्रदेश सरकार विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन करती है तथा लोक संस्कृति को प्रोत्साहित करने के लिए पुरस्कार भी देती है। हिमाचली लोकवाद्यों पर मंडरा रहे संकट पर व इसके लिए हल के उपायों पर प्रकाश डालो। तो पश्चिमी संस्कृति के प्रभावों से हिमाचली लोकवाद्यों का स्थान पश्चिमी वाद्य यंत्र लेते जा रहे हैं। इसे रोकने के लिए प्रदेश सरकार हिमाचली लोकवाद्यों पर आधारित प्रतियोगिता आयोजित कर इन्हें संरक्षण दे सकती है। विद्यालय, महाविद्यालय तथा विश्वविद्यालय स्तर पर भी इन वाद्यों पर आधारित प्रतियोगिताओं द्वारा इन पर मंडरा रहे संकटों से बचा जा सकता है। जब युवा वर्ग लोकवाद्यों की ओर आकर्षित होगा तो इनके प्रयोग में वृद्धि होगी। तो ये थे इसके रिटन क्वेश्चन और ये क्वेश्चन नंबर टू, थ्री और फोर जो हैं ये आपकी बुक से रिलेटेड हैं, ये ओरली क्वेश्चन हैं। आपने जब लेसन को अच्छे से पढ़ा होगा तो आप इसके क्वेश्चन को अगर बोर्ड के पेपर में आता है तो आराम से अपने शब्दों में उसे लिख सकते हैं। तो ये था हमारा हिमाचल की संस्कृति का बदलता स्वरूप। आई होप आपको अच्छे से अंडरस्टैंड हुआ होगा। जितनी भी लाइन्स अंडरलाइन की हुई हैं आपने अंडरलाइन कर लेनी है और अच्छे से उन्हें रीड करना है। मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। Thank you, thanks for watching, have a good day, stay safe, stay healthy, take care, bye bye.